नहुसका दोस्तों मैं ऐसा राव आपका फिर से स्वागत करता हूँ नए वीडियो के साथ और आज हम जिस सेप्टर को समझने वाले हैं वो है फेरोजन सेक्शन टेक्निक हिस्टो पैथोलोजी लैब के अंदर ये एक टेक्निक होती है जिसके दवारा हम टीशू की माइक्रोस्कॉपिक स्टड़ी करते हैं लेकिन टीशू परसेसिंग के अंदर भी करते हैं माइक्रोस्कॉपिक लेकिन फेरोजन सेक्शन टेक्निक और टीशू परसेसिंग के अंदर complete process होता है यह origin section technique का लेकिन जो tissue processing के अंदर क्या होता है कि जब microscopic study करते हैं tissue की जब sample collect हुआ sample collection होने के बाद जब histopathology lab में पहुंचा जब तक उसकी microscopic study होती है उसके अंदर complete process के अंदर 3-4 दिन तक का process होता है अगर हम automated tissue process का यूज करते हैं फिर भी 2-5 दिन तो लग जाते हैं लेकिन pharogen section technique क्या होता है एक rapid process होता है इसके अंदर जादा से जादा 20-20 minutes या 30 minutes का 30 minutes का ही time लगता है तो इसके अंदर अपन क्या करते हैं आज pharogen section technique का practical जो वीडियो है वो तो आगे कभी time मिला तो बनाएंगे लेकिन theoretical part जो है theoretical जो वीडियो है अपना आज बना रहे हैं इसके अंदर आपने समझेंगे क्या इसको क्या करेंगे एक point by point divination कर रखा है मैंने तो इसको point by point समझें जैसे आपको आसानी से याद हो जाएगा और exam के अंदर लिखना बहुत आसान होएगा तो सबसे पहले पढ़ेंगे introduction की pharogen section technique है क्या सबसे पहले पढ़ेंगे pharogen section technique का introduction introduction के अंदर गया होता है कि pharogen section जो technique है यह किस परकार work करती है क्या इसके main मतलब जो इसका short information इसके अंदर पढ़ेंगे उसके बाद specimen handling है जो इसका specimen होता है जब histopathology lab के अंदर पहुंचेगा तो उसको handle करने का special process होता दो या चार बातें जो होती ध्यान रखने वाली होती है उनको समझेंगे उसके बाद method of pharogen section technique इसका complete process है कि यह जो sample को collect करने के बाद microscopic study तक 20 से 22 मिनट 25 मिनट जो लगते हैं यह complete process कैसे होता है यह इसका process अपने इस वीडियो में बढ़ेंगे merit of pharogen section technique इसके जो advantage है क्या है इसके lab क्या है merit क्या है pharogen section technique का जो process होता है इसके अंदर हमें क्या merit या क्या advantage जो हमें मिलते हैं अब इसके बाद डी मेरिट और pharogen section technique की डी मेरिट इसके disadvantage क्या है इसकी हानी क्या है अगर हम tissue processing को tissue processing के दवारा microscopic study कर रहे हैं और pharogen section इससे कर रहे हैं तो pharogen section से अगर हम microscopic study कर रहे हैं तो इससे हमें disadvantage क्या है मिलते हैं तिशू की study के बारे में कुछ हानी है जो हमें ही मिलेगी उसके बाद objective फेरोजन section technique इसके उदेश से क्या है क्यों हम फेरोजन section technique को use करते हैं यह complete process है यह अपन जो सारा introduction as specimen handling है method of erosion section technique है merit demerit और objective यह complete आज अपने इस वीडियो के अंदर पढ़ेंगे तो वीडियो में बने रहना सबसे पहले वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे request करना चाहूँगा कि अगर आप वीडियो पे नए हैं तो वीडियो पे like कर देना comment करके ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी लगी और आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर देना तो समझते हैं सबसे पहले introduction अब पढ़ते हैं introduction के अंदर क्या है कि हम अपने फेरोजन section technique का एक शूट information लेते हैं कि फेरोजन section technique का जो complete process है कैसे हो दा अब सबसे पहले जो operation theater के अंदर sample collect होता है अब operation theater के अंदर surgery के दोरां doctor sample collection करता है लेकिन sample को collect करने या surgery में जाने से पहले doctor क्या करता है operation theater से पहले histopathology lab के अंदर information देता है कि हम एसा एक sample बेजेंग जो आपको फेरोजन section technique के लिए आपको microscopic study करनी है उसकी और हमें report प्रस्तूथ करनी है या हमें report पहुंचानी है अब sample को histopathology lab में पहले से पहले किया मिल जाती है सुचना मिल जाती है हिस्टopathology lab में अब जैसे histopathology lab के इंदर सुचना मिलेगी हिस्टो पैथोलोजी लैब के अंदर जो माइक्रोटोम होगा ज्यादा तर माइक्रोटोम होता है यूज क्राइव स्टेट माइक्रोटोम या फ्रीजिंग microtome जो होता है freezing microtome जो होता है अब इनका जो temperature होता है वो minus 30 से 35 degree करना पड़ता है यह जो minus 30 से 35 degree का process होता है इसके अंदर 30 से 45 minute का time लगता है तो इससे पहले start करना पड़ता है तो 30 से 35 minute तो इसके अंदर इसका temperature maintain होने में लग जाता है तो सबसे पहले इसी लिए information देती है कि हम आपको ferogen section technique के लिए के एक सा sample देंगे जो cryo state microtome या freezing microtome है उसका temperature maintain कर लिया जाता है अब क्या करते है जब sample collect हुआ sample collect होते हैं cryo state microtome में उसका section cutting के लिए उसको जमा देते हैं उसके अंदर एक इस परकार की check लगी होती है इसके अंदर यहां पर tissue रुपते हैं और यहां पर पानी की कुछ बुंदे डाल देते हैं और यह जब complete process होता 30 से 35 degree में होता है तो यह tissue असानी से जम जाता है अब cryo state microtome इसके अंदर use होता है cryo का मतलब होता है cold और state का मतलब होता है stable अब यह complete process है माइनस 30 से 35 degree temperature पे होता है इसलिए इसको बोलते हैं cryo state technique भी बोलते हैं अब क्या है इसके अंदर जो use होती है यह जो माइनस 30 से 35 degree temperature के लिए जो gas use होती है वो CO2 या liquid nitrogen होती है अब tissue freezing section कट हुआ उसके बाद कुसकी staining हुई staining के बाद उसके staining करते हैं ज्यादा तर hematotoxaline and eocene staining के दोबार या poly chrome methylene blue के दोबारा staining करते हैं staining हुआ उसके बाद उसकी microscopic study होई और report OT के अंदर बेज़ दी जाती है अब आगे का process जो होता है doctor क्या करता है उस report को देखके उसकी जो surgery है जैसे भी करना है उसको आगे का process जो होता है doctor का होता है ये जो complete process होता ना ये 20 से 30 minute के अंदर होता है tissue processing के अंदर 3 से 5 दिन का time लगता है लेकिन जो pharogen section technique का process होता है ये 20 से 30 minute के अंदर complete हो जाता है तो इसलिए हम चलती हुई surgery के दोरान क्या करते है doctor operation theater के अंदर sample collect करते है और histopathology lab के अंदर बेज देते है और ये 20 से 25 minute या 30 minute के अंदर इसकी जो microscopic study होती है वो कर और जो report है जो operation theater के अंदर बेज देते है और जो doctor है वो आगे का process करता है specimen handle का इतने process होता है कि sample को तुरंट जो अर्जेंट होता है histopathology lab के अंदर बेजा जाता है और formalin के अंदर डाल के और वहां पे histopathology lab के अंदर पहुंचते ही tissue की क्या करते है जो थोड़ी बहुत information है वो अलग से कागस भी है उसके register के अंदर record कर गे और उसको formalin के अंदर fix कर लेते हैं formalin के अंदर fix कर लेते हैं और या फरिखा करते हैं एक या दो तीन मिनट के लिए उसके उस tissue को उबाल लेते हैं ये specimen handling के अंदर आप लिख सकते हो अब क्या करते हैं process or method pharogen section technique का जो complete method है वो समझते हैं सबसे पहले क्या करते हैं इसको इसका जो method है इसको divination के sample collection है ये जो मैंने 4-5 point बनाई इससे पहले ये समझ लेते हैं कि जो cold microtome या cryostate microtome जो होता वो किस type का होता है उसका कुछ diagram मैंने इस type से बनाया है इतना अच्छा नहीं है मेरा हाथ diagram के अंदर फिर भी मैंने कोशिस किया है कि जो cryostate microtome होता है ये fridge type का होता है लेकिन इसके अंदर ही microtome होता है इसके अंदर ही स्थित होता है अब ये इस type से microtome है ये इसका thermostat है जहांपे ये 30 से 35 degree जो temperature होता है वो stable रहता है ये इतना stable रहता है इसके अंदर जो use होती है वो होती है CO2 या liquid nitrogen यहांपे इसका microtome जो लगा होता है ये transparent एक lead लगी होती है ये cold chamber होता है ठीक है ये operating handle होता है जब section को cut करते है तो इस cold microtome या cryostate microtome है इसका handle होता है वो बाहर लगा होता है इसको हम जैसे जैसे run करेंगे यहांपे section हमें cut होए मिलेगे यहांपे चक होती है ये चक ये चक इस type से होती है जैसे ऐसे इसके अंदर यहांप space होता है यहांपे tissue को रखके side में water की drop डाल दी जाती है और ये जो चक होती है यहांपे thermostat के अंदर अस्ति एक space होता है वाहंपे रख देते हैं और दो या तीन मिनट के लिए वेड करते हैं तो क्या करते हैं ये जो बाटर की drop के अंदर tissue जो होता है वो अच्छी तरीके से जम जाता है और एक जब हम यहांपे चक को कस के जब इसके handle को अपरेटी handle को जब run करेंगे तो यहांपे जो निफ लगी होती है निफ इसकी जो blade होती है वो section को cut करते है लेकिन ये सबसे बड़ी problem इसके अंदर क्या होती है कि इसके जो यतने भी section होते है वो हमें अलग-अलग से मिलते है ये इसकी फिते रूमा जिसे tissue processing के अंदर section कट करते है वैसे नहीं मिलते है अब यहांपे जो इसका process है वो समझते है सबसे पहले sample को collection किया histopathology lab के अंदर sample collection करने से पहले information मिली की जो pharogen section के लिए हमें एके tissue मिलेगा उसके बाद operation के दोरान क्या क्या sample को collect किया और histopathology lab के अंदर बेज़ दिया उससे पहुंचते ही specimen को क्या करेंगे fixation करेंगे 10% formalin के अंदर डालेंगे या 1-3 minute के लिए tissue को अपन क्या करेंगे formalin के अंदर अबाल लेंगे अब tissue के अंदर fixation के process complete होने के बाद क्या करते हैं tissue को चक के अंदर रखेंगे अब जो मैंने यहां पर बताया था चक यहां पर जो होती है वो उसको अलग से इस परकार की होती है वो उसके अंदर डाल की tissue को और यहां पर thermostate के अंदर रख देते हैं क्या करते हैं यहां पर जो operating handle है उसको run करेंगे यहां पर जो निफ लगी होती है उससे section cut होएंगे अब section cut होए cut होने के बाद जो section है उसको slide पर लेके क्या करेंगे stain करेंगे stain polychrome methylene blue या H&E stain hematotoxylin and eosin stain का सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है उसके बाद tissue की microscopic study करेंगे और histopathology lab के अंदर जो reporting है उसको report करके operation theater के अंदर बेज देते हैं जो भी उसका result होता है यह होता है pharogen section इसके अंदर क्या होता है कि जो यह complete process होता है यह 20 से 30 minute के अंदर होता है यह एक परकार का बहुत ज़्यादा speedly process होता है अब अपने पढ़ते हैं इसके advantage या merit इसके हमें lab क्या मिलते हैं यह इतना speedly process होता है इससे हमें क्या जो benefit होते हैं क्या इसके advantage है अब merit of pharogen section technique या advantage of pharogen section technique कि इसके अंदर क्या होता है कि हमें pharogen section technique के lag क्या मिलते हैं सबसे पहले जो low cost है यह बहुत कम खर्ज पे ही जो microscopic study है टीशू की असानी से हो जाती है सबसे पहले यह benefit यह मिलता है इसका merit यह ही है कि यह बहुत कम खर्ज पे क्या होती है हमें जो microscopic tissue की study करना चाहते है वो असानी से हो जाते है सब टाइमिंग के अंदर क्या होता है जो tissue process का जो time है पांस से तीन से पांस दिन लगता है लेकिन यह pharogen section technique के अंदर क्या होता है यह 20 से 30 मिनट के अंदर complete process हो जाता है उसके बाद tissue processing में damage होने वाले tissue अब tissue processing के अंदर कुछ tissue ऐसे होते है जो क्या होता है कि जब हम tissue processing करते है उस tissue के अंदर जो उसके cells होते है उनके अंदर क्या होता है जो changes आ जाते हैं जो tissue होते हैं जो cell की study होती है वो अच्छे से नहीं हो पाती क्योंकि वो damage हो जाते हैं तो उस परकार के tissue के अगर हम microscopic study करना चाहते हैं तो वो pharogen section technique के अंदर हम कर सकते हैं ये इसके कुछ merit है अब demerit of pharogen section technique अब इसके अंदर जो disadvantage है microscopic study करने के लिए क्या करते हैं जातो या तो tissue processing करते हैं या pharogen section technique करते हैं tissue processing के अंदर ज्यादा तर यूज किया जाता है क्योंकि उसके अंदर time भी बहुत कम लगता है फिर भी उसको ज्यादा यूज किया जाता है pharogen section technique के अंदर time भी कम लगता है लेकिन इसको फिर भी use कम मिलेते हैं क्यों लेते हैं क्योंकि इसके अंदर Demerit Disadvantage हैं. Cell की जो Morphologia Structure होती है वो Change हो जाती है. जिसे Cellular Details जो होती है वो हमें सही से Microscopic most思़ बी장 उसलिए इसनी की मिल पाती है. अब स्टेनिंग अच्छी नहीं होती है. अब जादा तर जो स्टेन होते हैं Microscopic study के अंडर Halenutok잖y से स्टेंड नहीं होते और उससे क्या होती है जो माइक्रोस्कोपिक स्टडी होती है वो अच्छे से नहीं होती सपेशल स्टेंड का यूज पॉसिवल ही नहीं है कोई अलग से कोई विशेस स्टेंड होती है उसका यूज इसके अंदर हो करी नहीं पाते क्योंकि इसके अंदर जो हम जल्दी से section कट होता है, इसके अंदर क्या होता है, कि इसकी, जो microscopic study करनी है, तो हमें metodoxylin and EOC instantly या polychrome methylene blue को ही यूज के जाता है, और उसके अंदर भी cellular जो structure होता है, वो अच्छे से provide नहीं होता है, impossible to get serial section, जो section होते हैं, वो हमें फिते नुमा या एक से एक के साथ पूरा हम 100% वरोसा करके नहीं कह सकते हैं, कि ये report मतलब सही है, क्योंकि इसके अंदर इसकी जो reporting की quality होती है, वो पूर quality होती है, अच्छी quality नहीं होती reporting क्योंकि एक जल्दी से किया हुआ process होता है, cell की structure show and difficult, अब जो microscopic study के अंदर हम जब cell की study को देखते हैं, या microscopic study करते हैं, तो जो उसकी cell की structure होती है, वो change हो जाती है, या सही से strain नहीं होती है, उसकी वज़े से क्या होता है, जो cell होता है, हम जो microscope के अंदर show हो रहा है, वो बहुत difficult हो जाता है पहचाना जिसको हम microscopic study के अंदर देखना चाहते हैं, ये है demerit of erosion section technique, इसके अंदर आप सबसे पहले cell की morph morphology changes है, उसके बाद cellular details की study जो असानी से नहीं होती, standing अच्छे से नहीं हो पाती, special standing का इसके अंदर use ही नहीं कर सकते हैं, और impossible to get serious, जो section होते हैं, वो हमें फिते नूमा नहीं मिलते हैं, अलग-अलग से section मिलते हैं, poor quality of reporting, report की जो quality होती है, वो अच्छी नहीं होती, cellular की structure जो इतो है, चानना उसके अंदर, microscope के अंदर, अब क्या करते हैं, pharogen section technique के objective पड़ते हैं, अदेश्य क्या है, objective of pharogen section technique, इसकी अदेश्य क्या है, क्यों हम pharogen section technique को use करते हैं, tissue processing के अंदर भी cell की जो microscopic study होती है, वो बेती है, और ये pharogen section technique का हम यूज़ क्यों करते हैं सबसे पहले rapid diagnosis है यह जो फेरोजन section technique है इसके अंदर बहुत कम time लगता है इसलिए इसको rapid diagnosis के अंदर नाम से भी जाना जाता है क्योंग tissue की जो microscopic study होती है sample collection से लेके जो microscopic study है जो reporting का time है यह complete process 20 से 30 minute के अंदर complete होता है उसके बाद है cancer cells जो होते हैं उसका human body के अंदर किसी प्रकार की कोई maligent growth हुई है उसके अंदर पहले से diagnosis हुआ है कि इस को इस cells के इस के अंदर present अपने आज पढ़ा है tissue processing के अंदर tissue process का यह शोट रूप होता है hydrogen section technique है तो मिलते हैं next video में तब तक के लिए नमस्कार